तो दोस्तों, अगर आप एक CSC VLE हैं तो आप सभी CSC VLEs के लिए एक बहुत ही बड़ी अपडेट CSC में निकल कर आई है कि जितने भी सारे CSC VLEs हैं उन सभी CSC VLEs को जो है अपना Ekyc कराना मैंडेटरी कर दिया गया है। अब दोस्तों, अगर आप जो है अपना Ekyc नहीं करवाते हैं तो आपको जो है बहुत सारी दिक्कतें हो सकती हैं और यहाँ पर आपकी जो आईडी है वो भी बंद हो सकती है। कैसे हो सकती है सारा कुछ वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। लेकिन दोस्तों, आप जो है डिजिटल सेवा पोर्टल से जो लेन देन करते हैं उसके लिए आपकी Ekyc को अप टू डेट होना जरूरी है। अब दोस्तों, अगर ऐसे में आपकी जो Ekyc है अप टू डेट नहीं है तो आपका डीजीपे में ट्रांजेक्शन फंसेगा, आपका डीजीपे में पे आउट फंसेगा, मतलब जो आप पे आउट करना चाहते हैं वो पे आउट में आपको प्रॉब्लम आएगी। आपको जो है CSC से रिलेटेड जो सर्विस आप यूज करते हैं उनको यूज करने में दिक्कतें आ सकती है। खासकर ये प्रॉब्लम जो है डीजीपे वाले VLEs को ज्यादा देखने के लिए मिलती है कि उनका जो पे आउट है बहुत सी बार फंस जाता है। अब दोस्तों, अगर आपको भी इसी तरह की समस्याओं से बचना है तो आपको जो है अपना Ekyc करना होगा। Ekyc कैसे करना है, चलिए मैं लेके चलता हूं आपको अपने लैपटॉप की स्क्रीन पे। यहां पर स्टेप बाय स्टेप आपको सारा प्रोसेस बता देता हूं।
दोस्तों VLE का Ekyc करने के लिए सबसे पहले आपको जो है इस वाली वेबसाइट पर आ जाना होगा, registered dot C S C dot G O V dot in. Link आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। यहाँ पर आ जाने के बाद आपको जो है इस तरह के ऑप्शंस दिखाई देते हैं। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है माय अकाउंट का, आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको जो है यहाँ पर अपना C S C I D enter करना होगा। उसके बाद आप जो है फिंगरप्रिंट को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर जो है इस वाले कैप्चा को फिल करेंगे, टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे एंड सबमिट वाले बटन पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप सबमिट वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस पेज ओपन हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, ठीक है ना। आपकी बायोमेट्रिक मशीन को यहाँ पर डिटेक्ट किया जाएगा और यहाँ पर जैसे कि आप देख रहे हैं हमारी जो मशीन है उसको डिटेक्ट कर लिया गया है सिस्टम के द्वारा। आप जो है टर्म्स को एक्सेप्ट करेंगे एंड स्टार्ट कैप्चर वाले बटन पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप स्टार्ट कैप्चर वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आपकी जो बायोमेट्रिक है उसका लाइट ब्लिंक हो जाएगा। आपको अपना फिंगर प्रिंट दे देना है। जैसे ही आप फिंगरप्रिंट अपना दे देते हैं तो आपके सामने जो है इस तरह का इंटरफेस पेज ओपन हो जाएगा। अभी दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पर आपको जो है कुछ ऑप्शंस दिखाई देंगे। यहाँ पर आपको जो है आपका नाम दिखाई देगा, मैंने इसको ब्लर किया है, आपको आपकी कंप्लीटली डिटेल यहाँ पर दिखाई देगी। आपका जो स्टेटस है आपको यहाँ पर एक्टिव दिखाई देगा। अभी यहाँ पर आपको जो है Ekyc अपडेट का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक करना है। करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर जो है काफ़ी सारे ऑप्शंस ओपन हो जाएंगे, जैसे कि आप देख रहे हैं communication detail, KYC document, personal detail, banking detail and यहाँ पर आपको जो है पुलिस वेरिफिकेशन डॉक्यूमेंट अपलोड करने का ऑप्शन भी मिल जाता है। अभी दोस्तों यहाँ पर आपको जो है बैंकिंग डिटेल के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ बैंकिंग डिटेल के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जो है बैंक से रिलेटेड डिटेल आपको मिल जाएगी। और यहाँ पर आ जाने के बाद दोस्तों आपको जो है आपका नाम दिखाई देगा, आपके दुकान का नाम दिखाई देगा, जो भी आपकी शॉप का नाम है। यहाँ पर आपको जो है अकाउंट होल्डर का नाम लिख लेना है, ठीक है ना। जो भी अकाउंट होल्डर है आपका बैंक में जिस अकॉर्डिंग नाम है आपको लिख लेना है। यहाँ पर जो है आपको जो बैंक आप यहाँ पर प्रोवाइड कर रहे हैं उसका I F S C code enter कर देना है। यहाँ पर आपको जो है अपना अकाउंट नंबर इंटर कर देना है।
उसके बाद यहाँ पर आपको जो है आपका अकाउंट टाइप सेलेक्ट कर लेना है कि सेविंग अकाउंट है या करंट अकाउंट है, ठीक है ना। उस, उसके बाद यहाँ पर आपको जो है कैंसिल चेक का एक फ़ोटो अपलोड करना रहेगा। अगर आपके पास कैंसिल चेक नहीं है तो कोई बात नहीं, आप जो है यहाँ पर सेविंग अकाउंट का पासबुक का जो फ्रंट पेज होता है जिस पर कि आपका खाता नंबर लिखा होता है, आप उसको भी यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। लेकिन आपको एक चीज़ का ध्यान रखना होगा कि आपका जो जेपीजी फाइल है वो यहाँ पर 100 केबी से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए, तो आप यहाँ पर उसको अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको जो है पैन कार्ड सेलेक्ट करना रहेगा। यहाँ पर जो है आप अपना पैन कार्ड सेलेक्ट करेंगे, इंडिविजुअल है या कमर्शियल है तो आप इंडिविजुअल सेलेक्ट करेंगे सारे लोग। उसके बाद यहाँ पर अपना पैन नंबर इंटर करेंगे और वेरीफाई पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप वेरीफाई पे क्लिक करेंगे तो आपका पैन नंबर यहाँ पे वेरीफाई हो जाएगा और ये सारी डिटेल को यहाँ पर आप फिल करेंगे और यहाँ पर इसको आप अपडेट कर देंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आपको इसको अपडेट करना इसलिए आवश्यक है क्योंकि दोस्तों यहाँ पर सीएससी की तरफ से इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं कि हर तीन महीने के अंदर आपको जो है आपकी बैंक पासबुक हर तीन महीने के अंतराल में आपको जो है आपका यहाँ पर Ekyc कंप्लीट करना होता है। अगर आप जो है Ekyc कंप्लीट नहीं करेंगे तो आपका जो डीजी पे है उसमें पे आउट को लेकर प्रॉब्लम्स आएगी। आप काफ़ी सारे भाई लोगों का जो है पेमेंट इसके कारण भी डीजी पे में फंसता रहता है। तो इसलिए दोस्तों आप सभी को जो है यहाँ पर इस प्रोसेस के माध्यम से Ekyc करना है।
तो दोस्तों इस तरह से आप जो है अपना Ekyc कर सकते हैं डिजिटल सेवा पोर्टल के लिए। तो उम्मीद करता हूं कि आज का वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर से कर लीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए, साथ ही साथ इस वीडियो को अपने VLE ग्रुप में शेयर कर दीजिए ताकि जितने भी हमारे VLE बंधु हैं उन सभी को जो है ये इन्फॉर्मेशन मिल सके और सभी लोग जो है अपना Ekyc कर सके। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नई नॉलेज वाली इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।